Hello student, welcome once again. बच्चों इस वीडियो में हम लोग exercise 8b का जो नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन है ना, इसे सॉल्व करेंगे। इसमें देखो फर्स्ट और सेकंड वाला मैं आपको सॉल्व करना सिखाऊंगा, क्योंकि थर्ड वाला मैंने बहुत पहले जो वीडियो बनाया था उसमें सॉल्व करना सिखा दिया था। तो अगर आपको इसका भी सॉल्यूशन चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहाँ आप all videos of chapter 8 में क्लिक करना, वहाँ पर एक लिंक दिया हुआ है उसमें तो आपको इस चैप्टर के जितने भी मैंने वीडियोस बनाए हैं ना वो एक ही जगह पर मिल जाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो में इन दोनों को सॉल्व करना सीखते हैं। तो वो क्या बोला जा रहा है इसमें कि find the third proportional to 8 and 12, यानी 8 और 12 यहाँ पर आपको दो नंबर दिए हुए हैं, इसमें आपको थर्ड प्रोपोर्शनल फाइंड करना है। तो जैसे आपको यहाँ पर मैंने अभी कौन सा क्वेश्चन हम लोग सॉल्व किया था, पिछला वाला फोर कंटिन्यूड वाला कहाँ गया, अच्छा ये एट्थ वाला सॉल्व किए थे हम लोग ना, हाँ कंटिन्यूड प्रोपोर्शन वाला सॉल्व किए थे। तो उसमें मैंने आपको बताया था कि कंटिन्यू प्रोपोर्शन में इसका मतलब क्या है कि तीन नंबर दिया हुआ है ना, यानी कि जो बीच वाला हमारा नंबर है 36 है, वही क्या है दो बार आ रहा है, वही क्या है प्रोपोर्शन में डबल। ठीक है, यहाँ पर भी 36 आएगा, यहाँ भी 36, ये मैंने आपको पहले एक्सप्लेन कर रखा है तो इसमें टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। तो सेम उसी तरीके से हम क्या करेंगे, यहाँ पर थर्ड वाले को एक्स मान लेंगे। ठीक है, तो जब थर्ड वाला हमारा एक्स मिल जाएगा तो जैसे एट्थ नंबर का था 27, 36 और एक्स, उसी तरीके से यहाँ पर 8, 12 और एक्स हो जाएगा। और जब 8, 12 और एक्स आ गया, इसका मतलब बीच में कौन सा है 12 है, तो 12 को हम लोग क्या करेंगे इस तरीके से दो बार कर देंगे, यानी प्रोपोर्शनल में है, इसका मतलब यही है कि जो बीच वाला है ना वो क्या है डबल है। ठीक है, अगर तीन नंबर दिया हुआ है तब वो डबल होगा, और अगर चार नंबर दिया हुआ है तो बस बीच में प्रोपोर्शन की साइन लगा देना है, जैसे हम लोग question number 5 तक दिया रहता था। आइए कैसे सॉल्व करना है मैं आपको कॉपी में डिटेल में समझाता हूँ। तो देखो सबसे पहले तो इसी तरीके से लिख लो कि मान लेते हैं कि let the third proportional be x, यानी जो हमारा थर्ड प्रोपोर्शन है उसको अपन एक्स मान लेते हैं। ठीक है, तब हमारे पास क्या बन जाएगा ये, तो नंबर कौन कौन सा दिया था, 8 और 12 दिया हुआ था, इसका मतलब हमारा 8 Ratio 12 हो जाएगा और फिर प्रोपोर्शनल का साइन लगा करके 12 Ratio एक्स हो जाएगा। फिर से मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ ये कैसे हुआ। जैसे हमारे पास 8 और 12 दिया हुआ था, ठीक है, हमने थर्ड वाले को एक्स माना और हमको क्या पता है कि तीनों क्या है प्रोपोर्शन में है। तो जैसा कि मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 8 में समझाया था कि जब कोई भी तीन नंबर आपको प्रोपोर्शन में दिखे तो समझ जाओ कि जो बीच वाला है वो क्या है डबल है, यानी कि ये कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में है। ये हमारा 8 Ratio 12 हो जाएगा और फिर प्रोपोर्शनल में 12 Ratio एक्स हो जाएगा, यानी जब कभी भी डबल डबल आता है ना तो उसी को सिंगुलर करके एक बार इस तरीके से लिखा जाता है। तो बस यहाँ पर यही समझना कि तीन अगर नंबर दिए तो बीच वाला डबल हो जाएगा। तो यही हमने काम किया यहाँ पर, 12 जो था वो क्या हो गया हमारा 12 Ratio, यानी 12 फिर प्रोपोर्शनल में 12 हो गया। अब हम लोग जानते ही हैं product of extreme is equal to product of mean होता है, बस वही वाला फॉर्मूला आपको लगा लेना है यहाँ पर। देखो कुछ इस तरीके से प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स, ठीक है, यानी कि एक्सट्रीम का जो प्रोडक्ट होगा वो इक्वल होगा प्रोडक्ट ऑफ मीन्स के, और इस फॉर्मूला में पुट कर लो आप सिंपल। तो एक्सट्रीम किसको बोलते हैं, ये पहला वाला और आखिरी वाला एक्सट्रीम बोलते हैं, तो 8 मल्टीप्लाई एक्स हो जाएगा और इक्वल टू साइड में मीन्स, यानी कि ये दोनों बीच वाले, इनको मीन्स बोला जाता है, तो 12 मल्टीप्लाई 12 हो जाएगा। अब हमको एक्स की वैल्यू निकालनी है तो आप दो काम कर सकते हो, या तो इसे मल्टीप्लाई करो पहले और फिर 8 को ट्रांसफर करो, या फिर आसान क्या है पहले ही 8 को ट्रांसफर करके कट कर लो। तो देखो कुछ इस तरीके से बनेगा, ये 12 मल्टीप्लाई 12 है तो 8 जो इधर मल्टीप्लाई में था इधर आकर के डिवाइड में हो जाएगा। अब दोनों कट हो रहे हैं हमारे 4 से, तो 4 से कट कर लेता हूँ मैं, 4 2 जा 8 हो गया, 4 3 जा 12 हो गया, फिर 2 1 जा 2 और 2 6 जा 12 हो गया। तो इससे काम क्या हो गया हमारा आसान हो गया। अभी मैं मल्टीप्लाई करता उसके बाद कट करता ना तो बड़े नंबर हो जाते हैं और बड़े नंबर को सॉल्व करने में थोड़ा सा थर्टी से फोर्टी सेकंड का टाइम आपको एक्स्ट्रा लग जाएगा। इसीलिए आप क्या करो, पहले ही ट्रांसफर कर लो, कट करो, उसके बाद मल्टीप्लाई करो। देखो अब हमारा आंसर आ गया, नीचे वन है यानी कि खेल खत्म, ऊपर में सिक्स मल्टीप्लाई थ्री है तो सिक्स थ्री कितना होता है, एटीन होता है। तो जो एक्स का वैल्यू निकल गया वो एटीन निकल गया। इसका मतलब जो थर्ड प्रोपोर्शन था वो कितना था, एटीन था। ये समझ में आ गया पहला वाला। चलिए जल्दी से इसका जो दूसरा वाला है सेम इसी मेथड से सॉल्व कर लेते हैं। तो देखो दूसरे वाले में बिना स्टेटमेंट्स वगैरह वैसे ही लिखना है, मैं बार बार स्टेटमेंट नहीं लिखूंगा, नहीं तो टाइम हमारा फालतू वेस्ट होगा, वीडियो लेंथी होगा। तो हम लोग वहाँ पर भी थर्ड वाले को क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। तो हमको नंबर कौन कौन सा दिया हुआ है भैया, ट्वेल्व और एटीन दिया हुआ है, ठीक है। यानी ट्वेल्व और एटीन अगर है तो थर्ड को अगर अपन एक्स मानेंगे तो हमारा ये हमारा क्या बन जाएगा, ट्वेल्व Ratio एटीन, फिर प्रोपोर्शनल एटीन Ratio एक्स, यही बन जाएगा हमारा, ठीक है। ट्वेल्व एटीन दिया हुआ है, थर्ड वाले को एक्स मान लो तो हमारा जो प्रोपोर्शनल बन जाएगा वो इस तरीके से बन जाएगा। तो बस यहीं से हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये हमारा ट्वेल्व Ratio एटीन और प्रोपोर्शनल में एटीन Ratio एक्स बन गया। अब हम जानते हैं प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम करना है हमको, तो ट्वेल्व मल्टीप्लाई एक्स कर देंगे जो कि इक्वल होगा प्रोडक्ट ऑफ मीन के, यानी कि एटीन मल्टीप्लाई एटीन के। बस फॉर्मूला मैं नहीं लिख रहा हूँ, बाकी जो सॉल्व करना है ना पहले की तरह ही सॉल्व करेंगे इसको भी। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालनी है, ट्वेल्व को इधर ट्रांसफर कर दो तो x equal to eighteen multiply eighteen divide by में ट्वेल्व हो जाएगा। दोनों सिक्स से कट हो रहे हैं, सिक्स से कट कर लो, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन। अब दोनों टू से भी कट हो रहे हैं, यहाँ देखो एटीन और टू, तो दोनों को कट कर लेते हैं, टू वन जा टू और टू के टेबल में हमारा नाइन टाइम पे आता है एटीन। तो एक्स का वैल्यू यहाँ से कितना निकल गया, नीचे वन आ गया, खेल खत्म, ऊपर में नाइन मल्टीप्लाई थ्री यानी नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। तो जो एक्स का वैल्यू निकल गया वो ट्वेंटी सेवन निकल गया। तो बस एक बार आपको कॉन्सेप्ट समझने की देरी है, इस तरीके से अगर आपने एक बार समझ लिया, और ये तो फॉर्मूला जो है पूरा शुरू से यूज़ हो रहा है, question number 1 से यूज़ हो रहा है, तो ये आपको याद हो ही गया होगा। तो फिर अब आसानी से आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। बस आपको समझना है कि थर्ड वाले को एक्स मानेंगे तो हमारा प्रोपोर्शनल कैसे बनेगा, तो यही बस हमको प्रोपोर्शनल में यहाँ पर लिखना है और आसानी से आपका सॉल्व हो जाएगा। आई होप आपको Question number 9 भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, यहाँ पर जो आगे क्वेश्चन है ना उनको भी मैं आपको इसी तरीके से सिंपल मेथड में समझा दूंगा। Thank you for watching.